संसारी और साधक में क्या तफावत है वो आज देखते हैं। मेरी दृष्टि से तो संसारी और साधक दोनों में एक ही तफावत दिखता है, वो है अपनी अपनी दृष्टि का। साधक साधना की यात्रा पर है तो संसारी संसार की यात्रा पर है। साधक साक्षी भाव की तरफ आगे बढ़ रहा है तो संसारी कर्ता भाव की तरफ आगे बढ़ रहा है। साधक बंधनों से धीरे धीरे मुक्त होता जा रहा है, संसारी बंधनों में ही जकड़ता जा रहा है। साधक गुणों की तरफ आगे बढ़ रहा है तो संसारी अवगुणों को भर्ती कर रहा है। साधक के मन में उपासना की भावना है तो संसारी के मन में वासना कामना की भावना भरपूर होती है। साधक अपने को अंदर से ही देखता है, साधक की अपनी अंतर्दृष्टि होती है तो संसारी हमेशा दूसरों को ही देखता है, उनकी दृष्टि बाह्यमुखी होती है। फिर भी साधक के अंदर ये सभी साधक का गुणों कभी नहीं होता तो साधक होने का दिखाव करके भगवा वस्त्र का दुरुपयोग करता है। ये बात हम मानवों को अच्छी तरह समझ लेनी चाहिए, क्योंकि साधक होने का दिखाव करना मतलब हम ही हमारे साथ धोखा दे रहे हैं, हम ही प्रकृति को धोखा दे रहे हैं, हम ही परमात्मा को धोखा दे रहे हैं। जिसको हम उपासना की राह पर चलते हैं, जिसकी राह से हम उपासना करते हैं, जिसकी राह से हम आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, आत्मा की मुक्ति के कल्याण के लिए आगे बढ़ते हैं, फिर भी हमारे साथ ये गुणों नहीं है तो हम खुद के साथ धोखा ही करते हैं, परमात्मा के साथ ही धोखा करते हैं, प्रकृति के साथ ही भी धोखा करते हैं। ये बात पक्की है।